हेलो फ्रेंट्स, तो आज हम शुरू कर रहे हैं एक नई सीरी स्टार चेंज, जो मैजिक और अडवेंचर से भरी हुई है, उमीद करती हूँ आपको ये पसंद आएगी, तो चलिए शुरू करते हैं तो ये कहानी एक ऐसी यूनिवर्स पर बेस्ट है, जहां इंसान और शेतान दोनों का ही वास है, और खुद को एक दूसरे से अलग रखने के लिए इन्होंने अपने अपने इलाके बाटे हुए हैं, इंसानों का इलाका तीन एमपायर्स में बटा हुआ है, जिसमें सबसे ता बहुत मुश्किल है, और इसी वज़ा से ना जाने कितने लोग अपनी जानगवा चुके हैं, आगे का सीन किन एमपायर की यांजिंग सिटी का है, जहां कुछ लोग किंग से मिलने आए हैं, यही हम उनके प्रिंस शोयू को देखते हैं, जो अपने पिता काइंडू के साथ एक पेड लगा रहा है, किंग अपने बेटे से बहुत प्यार करता है, लेकिन कुछ तो ऐसा है, जिसे सोचकर वो बहुत परेशान है, तब ही गाड्स उसे बताते हैं कि परपल एडर यहां आ चुके हैं, और किंग भी उनकी बास सुनने को तयार हो जाता है, वो सब उसे श चैनल नहीं कर सकता, और यह प्रोब्लम लाकों इंसानों में से किसी एक को होती है, आगे हम किंग और शोयू को कहीं ट्रैवल करते हुए देखते हैं, और पता चलता है कि वो अपने गुरू शेंग जियान से इसका कोई सोलूशन लेने आए हैं, किंग उसे एल्डर्स की व रवाइब नहीं कर पाएगा, और उसे सेफ रखने के लिए वो शोव को सबसे अलग एक मिस्टी विला में बेज देता है, जो जंगलों के बीच एक सुरक्षी जगा पर बना हुआ है, जल्दी ही दो साल बीच जाते हैं, और शोव एक कलेंडर में आज की डेट देख रहा ह वो देखता है कि आज नई साल का दिन है, और पिछली बार उसके पेताई से दिन उससे मिलने आये थे, ये सोचकर उसे बहुत खुशी होती है, और तब ही उसके दादा जी लियान महा आते हैं, वो जानते हैं कि शोव अकेला बहुत उदास रहता है, और इसलिए वो उसे ए सेबल रख देता है, और खहता है कि आज से तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड हो, फिर वो सेबल के साथ अपने डैट से मिलने जाता है, और लियान भी कुछ गार्ड्स को उसके पीछे बेचता है, उसे लगता है कि कि गिंग को इतना कठोर नहीं होना चाहिए था, और ये काफी देर बाद भी वहाँ कोई नहीं आता, और शोव भी इंतिजार करते करते ठक जाता है, तब ही वो पीछे अपने पिता को खड़े वे देखता है, लेकिन पता चलता है कि ये तो उसके एक हैलुसिनेशन थी, और वहाँ तो असल में उसके दादा जी खड़े हैं, उसे इस बात से बहुत दुख होता है, और तब लियान उसे समझाता है कि तुम्हें अपने पिता पर भरोसा रखना चाहिए, और उन्हें जरूर कोई काम पढ़ गया होगा, आगे हम उसे सेबल के साथ जंगल में खेलते हुए देखते हैं, और तब ही एक चीक सुनकर वो सब च चा लेते हैं, और ट्री वुल्फ को वहाँ से भागना पड़ता है, वो आदमी अपना नाम टिशान बताता है, और शोव का शुक्रियादा करने के साथ साथ उसे अपनी सिस्टर टाई से इंटर्ड्यूस कराता है, और बताता है कि हम लोग थोर गाउं से आए हैं, शोव य कुछ देर खेलना चाता है, वहाँ वो लोग खूब मस्ती करते हैं, और टिशान और टाई का प्यार देखकर शोव को भी अपने भाईयों की बहुत याद आती है, तब ही टिशान सामने एक शेर को खड़े वे देखता है, और शोव बताता है कि ये तो मेरे अंकल हे ही है, ह इन में छोटा है जैंग और बड़े भाई का नाम है फैंग, शोव उने देखकर बहुत खुश होता है, और वो सब आपस में बहुत इंजोई करते हैं, फिर वो उनसे अचानक यहाने का कारण पूछता है, और फैंग कहता है कि हम तो पिता जी के साथ लड़ाई की प्रैक् बस निकलना होगा, और ये सुनकर शोव उदास हो जाता है, क्योंकि दिन खतम होने में बस कुछी टाइम बचा है, सुबह उसके भाई वहाँ से वापस जाने लगते हैं, और उसे प्रॉमिस करते हैं कि नेक्स टाइम हम और भी इंजोई करेंगे, लेकिन शोव को ये सुनक बिल्कुल खुशी नहीं होती, लियान इशारे से उन्हें जल्दी करने को कहता है, और वो लोग उन्हें अलविता बोलकर वहाँ से निकल जाते हैं, शोव भी रोते वे वहाँ से भाग जाता है, और उसे अपने बच्पन की बाते याद आने लगती हैं, कि कैसे उसकी प्र परवा नहीं हैं, और इसलिए वो उससे मिलने भी नहीं आते, उसने दादा जी से भी इसके बारे में कहीं बार पूछा था, लेकिन उन्होंने भी उसे कभी सीरिसली नहीं लिया, शाओ ने भी खुद को मना लिया था, कि वो अपने भाईयों की तरह सक्सेस्फुल नहीं ब पड़ती है, वो विश मांगता है कि मुझे भी अपने भाईयों की तरह बनना है, ताकि अपने पिता के साथ रहकर उनकी मदद कर सकूँ, और इस तरह वो भी मुझे इग्नोर नहीं कर पाएंगे, फिर अचानक उसके माइन में एक खयाल आता है, और उसकी उदासी एकदम स खुशी में बदल जाती है, वो सोचता है कि स्टार्स भी तो अलग-अलग तरह के हैं, कोई कम, कोई तेज, कोई तूटता है, तो कोई एक ही जगा रहता है, लेकिन इसके बावजूत को हर राता आसमान में शाइन करने आते हैं, और रूनी की तरह मुझे भी लाइफ में हा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, थैंक यू